जैसा कि हमने आयनिक बंध में पढ़ा कि एक आयन जो है वो इलेक्ट्रॉन त्याग देते हैं और दूसरा आयन इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, तो एक धनायन बनता है और एक ऋणायन बनता है और इन धनायनों और ऋणायनों के मध्य जो आकर्षण बल उत्पन्न होता है, इस वजह से ही आयनिक बंध का निर्माण होता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो सहसंयोजक बंध है वह किस प्रकार का होता है या इसको बनाने के लिए या इस प्रकार के बंध के बनने के लिए किन-किन शर्तों की आवश्यकता होती है। तो सबसे पहले हम विचार करेंगे कि कार्बन जो तत्व है वह किस प्रकार का बंध निर्माण करेगा। जैसा कि हम जानते हैं कि कार्बन का जो परमाणु क्रमांक है वो 6 है और इसको जब हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं तो 2 और 4 यानी बाह्यतम कोश में 4 इलेक्ट्रॉन है और प्रथम कोश में 2 इलेक्ट्रॉन है। तो चूंकि इसके बाह्यतम कोश में 4 इलेक्ट्रॉन है तो यह अपना अष्टक पूरा करने के लिए या तो 4 इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा, तो जब यह 4 इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो सी फोर माइनस बनाता है और जब यह 4 इलेक्ट्रॉन त्याग देगा तो उस स्थिति में भी यह सी फोर प्लस बनाता है। तो दोनों ही जो आयन है यानी कि सी फोर माइनस और सी फोर प्लस, ये दोनों आयन की जो अवस्था है वो पूर्ण रूप से अस्थायी अवस्था मानी जाती है, क्योंकि इस तरह से कोई भी तत्व जो है वो 4 इलेक्ट्रॉन एकदम से त्याग नहीं दे सकता और ना ही 4 इलेक्ट्रॉन ये एकदम से ग्रहण कर सकते हैं। तो ये दोनों ही जो अवस्था है वो अस्थायी अवस्था मानी जाती है। तो अब यहाँ पर जो कार्बन तत्व है वह अपने अष्टक को पूरा करने के लिए 4 इलेक्ट्रॉन त्याग नहीं देगा या फिर 4 इलेक्ट्रॉन ग्रहण भी नहीं करेगा। यह 4 इलेक्ट्रॉन जो इसके चारों तरफ है इसमें यह साझा का गुण उत्पन्न होगा और साझे के द्वारा यह अपने अष्टक को पूरा करते हैं। तो यहाँ पर एक नया शब्द आता है साझे का इलेक्ट्रॉन। साझा शब्द यह बताता है दो परमाणु जिनके मध्य बंध बन रहा है, इसमें दोनों ही परमाणु समान संख्या में इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी करते हैं और जब यह समान संख्या में इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी करते हैं तो उस आधार पर बंध का निर्माण होता है और दोनों ही परमाणु जो इस प्रकार के बंध में शामिल होते हैं उनका उद्देश्य यही होता है कि इनका अष्टक पूर्ण हो जाए। तो डिपेंड करता है कि किस प्रकार के परमाणुओं के बीच बंध का निर्माण होगा। तो यहाँ पर यह बात स्पष्ट होती है कि सहसंयोजक बंध में दो परमाणुओं के मध्य समान संख्या में इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी होती है।
तो इसे समझने के लिए हम कुछ उदाहरण लेते हैं। सबसे पहले हम उदाहरण लेंगे कार्बन टेट्राक्लोराइड CCl4, जिसमें कार्बन का एक परमाणु है और Cl के चार परमाणु हैं। तो यहाँ पर कार्बन का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो दो और चार, क्योंकि इसका जो परमाणु क्रमांक है वो छः है, जबकि क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हम बनाते हैं तो क्लोरीन का परमाणु क्रमांक सत्रह है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ सात। दोनों स्थिति में हम देख रहे हैं कि कार्बन को साझा करने के बाद चार इलेक्ट्रॉन और चाहिए ताकि इसका अष्टक पूरा हो जाए, जबकि प्रत्येक क्लोरीन के बाह्यतम कोश में हम देख रहे हैं कि सात इलेक्ट्रॉन है, तो प्रत्येक क्लोरीन को एक-एक इलेक्ट्रॉन चाहिए जिससे वो साझा करके अपना अष्टक पूरा कर सकते हैं। तो जब हम इसे लुईस बिंदु संरचना के द्वारा समझेंगे तो कार्बन के बाह्यतम कोश में एक, दो, तीन, चार इलेक्ट्रॉन है और इस कार्बन के चारों तरफ हम चार क्लोरीन लिख देते हैं और चारों क्लोरीन में बाह्यतम कोश में सात इलेक्ट्रॉन को हम इस तरह से शो करते हैं। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, इस प्रकार से हर एक क्लोरीन के बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉनों को लुईस डॉट स्ट्रक्चर के द्वारा प्रदर्शित किया गया। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो कार्बन है वह प्रत्येक जो क्लोरीन है उसके साथ एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा करता है। चूँकि कार्बन के चारों तरफ चार क्लोरीन है, एक, दो, तीन, चार, तो प्रत्येक क्लोरीन का जो एक एक इलेक्ट्रॉन है वह कार्बन के एक एक इलेक्ट्रॉन के साथ साझा करता है। और दूसरी तरफ भी हम देख रहे हैं कि एक कार्बन का जो एक इलेक्ट्रॉन है वह दूसरे क्लोरीन के एक इलेक्ट्रॉन के साथ साझा किया, फिर तीसरे के साथ एक इलेक्ट्रॉन के साझा किया और तीसरे के साथ भी एक इलेक्ट्रॉन का साझा करता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि कार्बन टेट्राक्लोराइड में कार्बन और क्लोरीन के बीच एक-एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी हो रही है। तो जब एक-एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होगी तो यहाँ पर हम एक सिंगल लाइन दर्शा रहे हैं जो यहाँ पर एकल बंध को दर्शाता है। तो यहाँ एक परिभाषा और आएगी कि किस प्रकार से एक इलेक्ट्रॉन के साझे से एकल बंध का निर्माण हुआ। तो यहाँ पर जो सहसंयोजक बंध बना वह एकल सहसंयोजक बंध बना, जिसमें दोनों परमाणुओं ने एक-एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी की और सिंगल बॉन्ड या एकल बंध का निर्माण किया। इसी प्रकार हम कार्बन के साथ हाइड्रोजन के बंध को भी समझेंगे। सी एच फोर मीथेन, जो मीथेन अणु होता है इसमें भी हम देख रहे हैं कि जो केंद्रीय परमाणु है वह कार्बन है और इसके चारों तरफ हम देख रहे हैं चार हाइड्रोजन है। तो चूंकि कार्बन के बाह्यतम कोश में चार इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि इसका परमाणु क्रमांक छः है तो दो और चार। तो जब भी हम लुईस संरचना बनाते हैं, लुईस डॉट संरचना बनाते हैं, तो प्रत्येक परमाणु का जो वैलेंस सेल का इलेक्ट्रॉन होता है, यानी संयोजी कोश का, यानी बाह्यतम कोश का जो इलेक्ट्रॉन होता है, उसे हम केवल दर्शाते हैं। तो कार्बन के बाह्यतम कोश में चूंकि चार इलेक्ट्रॉन है तो एक, दो, तीन, चार लिख दिए। और हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक एक होता है तो उसके बाह्यतम कोश का इलेक्ट्रॉन एक लिख दिए, तो हाइड्रोजन चार हाइड्रोजन यहाँ पर लिख दिए। और प्रत्येक हाइड्रोजन जो है वो कार्बन के एक एक इलेक्ट्रॉन के साथ साझा करता है और अपना जो, जो यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन की जो स्थायित्व है, हाइड्रोजन जो परमाणु होता है वह दो इलेक्ट्रॉन से ही संतुष्ट होता है, क्योंकि हाइड्रोजन के जो कोश होते हैं उसमें दो ही इलेक्ट्रॉन वो रख सकते हैं, क्योंकि उसमें एक ही कोश होता है और पहले कोश में केवल दो ही इलेक्ट्रॉन अधिकतम रह सकते हैं। तो हाइड्रोजन का जो स्थायित्व है वो दो ही इलेक्ट्रॉन से पूर्ण हो जाता है, जबकि कार्बन का जो स्थायित्व है वो आठ इलेक्ट्रॉन जब तक नहीं होगा तब तक वो स्थायी नहीं माना जाता है। तो प्रत्येक जो हाइड्रोजन है वह कार्बन के एक-एक इलेक्ट्रॉन के साथ साझा करता है और एक-एक इलेक्ट्रॉन स्वयं का भी कार्बन से लेता है। तो इस प्रकार से हम देख रहे हैं कि जो दोनों है, कार्बन और हाइड्रोजन, दोनों के मध्य भी एक-एक इलेक्ट्रॉन का साझा हो रहा है। तो इस प्रकार एक-एक इलेक्ट्रॉन के साझे से एकल बंध का निर्माण हुआ। कार्बन हाइड्रोजन के साथ एक बंध बनाया, कार्बन हाइड्रोजन के साथ एक बंध बनाया, या कार्बन हाइड्रोजन के साथ एक बंध बनाया, या कार्बन हाइड्रोजन के साथ एकल बंध निर्माण करता है। तो हाइड्रोजन के बाह्यतम कोश में हम देख रहे हैं दो इलेक्ट्रॉन से स्थायित्व आ गया, और कार्बन जब हाइड्रोजन के साथ साझा करता है तो कार्बन के आठ इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो गए। तो कार्बन के लिए जो अष्टक पूर्ण होने के बाद का जो स्ट्रक्चर होगा वो इस प्रकार होगा। कार्बन का पहले दो चार था और अब जब ये बंध बन गया तो अब ये दो आठ से ये पूर्ण होता है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि मीथेन में भी कार्बन हाइड्रोजन के बीच एकल बंध का निर्माण होता है। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं कि प्रत्येक जो परमाणु होता है वह अपने स्थायित्व को पूर्ण करने के लिए एक अष्टक को पूरा करता है और कहीं ना कहीं वह अक्रिय गैस के जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है या अक्रिय गैस की संरचना को वो प्राप्त करता है। जैसे जब हम हाइड्रोजन के बाह्यतम कोश में देख रहे हैं दो इलेक्ट्रॉन हैं तो वह हीलियम की संरचना को प्राप्त कर लेता है। इसी प्रकार जैसे कार्बन है तो कार्बन में भी हम देख रहे हैं कि जब ये अष्टक पूर्ण हो गया तो ये नियॉन यानी अक्रिय गैस नियॉन की संरचना को प्राप्त कर लेता है। तो किसी न किसी तरह से हर परमाणु साझेदारी के द्वारा अपने अष्टक को पूर्ण करने का प्रयास करता है और यह बंध बहुत ही स्थायी होता है क्योंकि यहाँ पर दोनों परमाणु ने समान संख्या में इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी की है। अब हम कार्बन डाइऑक्साइड की संरचना को समझेंगे। अब हम कार्बन डाइऑक्साइड में पाए जाने वाले कार्बन ऑक्सीजन के बंध को समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ भी हम देखते हैं कि कार्बन के बाह्यतम कोश में लुईस डॉट स्ट्रक्चर से चार इलेक्ट्रॉन बना दिए और ऑक्सीजन का चूँकि परमाणु क्रमांक आठ होता है तो बाह्यतम कोश में छः इलेक्ट्रॉन है, यानी संयोजी कोश में छः इलेक्ट्रॉन है, तो ऑक्सीजन के संयोजी कोश के छः इलेक्ट्रॉन को लुईस डॉट संरचना के द्वारा इस प्रकार दर्शा देते हैं। तो कार्बन में चार इलेक्ट्रॉन और ऑक्सीजन में छः इलेक्ट्रॉन और दूसरे ऑक्सीजन में भी इधर भी छः इलेक्ट्रॉन। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि इस कार्बन में ये जो चार इलेक्ट्रॉन है और ऑक्सीजन में हम देख रहे हैं छः इलेक्ट्रॉन है, तो ऑक्सीजन का दो इलेक्ट्रॉन और कार्बन का दो इलेक्ट्रॉन इनके मध्य साझा होगा। दूसरी तरफ भी बीच के कार्बन का दो इलेक्ट्रॉन और दूसरे ऑक्सीजन के दो इलेक्ट्रॉन के मध्य साझेदारी होती है। तो इस प्रकार दो दो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होती है और दो दो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी से जो बंध बना इसे हम द्विबंध कहते हैं। यह सहसंयोजक बंध ही है, क्योंकि सहसंयोजक बंध में हम देखते हैं कि इलेक्ट्रॉनों का साझा होता है। अब कितने इलेक्ट्रॉनों का साझा दोनों परमाणुओं के द्वारा होता है, उसी आधार पर एकल बंध, द्विबंध या त्रिबंध का निर्माण होता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कार्बन और ऑक्सीजन के बीच द्विबंध बना, दूसरे तरफ भी हम देख रहे हैं कि कार्बन और ऑक्सीजन के बीच द्विबंध का निर्माण होता है। तो साझेदारी जो शब्द है इसका यही अर्थ है कि दोनों ही परमाणु समान संख्या में इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी करते हैं, दोनों का ही समान अधिकार होता है उन इलेक्ट्रॉनों पर, यानी उसे जब हम गिनते हैं तो दोनों के लिए ही गिना जाता है। जैसे अगर हम कार्बन के दो इलेक्ट्रॉन को गिनते हैं तो इधर से ये दो इलेक्ट्रॉन ये ऑक्सीजन के साथ साझा कर रहा है, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ऑक्सीजन के पास पहले से छः इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन साझा कर लिया तो छः और दो आठ हो गए। अब दूसरी तरफ जब हम देख रहे हैं कि एक कार्बन जो है वो दो इलेक्ट्रॉन दूसरे ऑक्सीजन के साथ साझा कर रहा है, तो वहाँ भी ऑक्सीजन का छः के साथ दो मिल गया तो ये आठ हो गया। और कार्बन की स्थिति ऐसी हो गई कि इसके पास पहले से चार इलेक्ट्रॉन है बाह्यतम कोश में, दो दो इलेक्ट्रॉन का साझा जब ये करता है तो दोनों तरफ के ऑक्सीजन से इसको दो दो इलेक्ट्रॉन और मिल जाते हैं। तो इस तरह जो कार्बन है वह भी अक्रिय गैस की संरचना को प्राप्त कर लेता है। तो अब इसमें दो आठ इसकी संरचना हो गई, यानी नियॉन गैस की संरचना हो गई, जबकि ऑक्सीजन में भी हम देख रहे हैं कि दो आठ की संरचना हो गई, यहाँ भी नियॉन गैस की संरचना को यह प्राप्त कर लेता है। तो प्रत्येक जो परमाणु इस प्रकार के सहसंयोजक बंध का निर्माण करता है उसमें अष्टक पूर्ण होता है और अष्टक पूर्ण करके वह अक्रिय गैस की संरचना को प्राप्त करते हैं और एक स्थायी अणु का निर्माण होता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड भी एक यौगिक है जिसमें हम देख रहे हैं कि कार्बन का एक भाग और ऑक्सीजन का दो भाग शामिल होता है, जिसमें ऑक्सीजन के दो दो इलेक्ट्रॉन और कार्बन के दो दो इलेक्ट्रॉन आपस में साझेदारी करते हैं और बंध का निर्माण करके अक्रिय गैस संरचना को प्राप्त करते हैं।
जल एक यौगिक है H2O, जिसमें हाइड्रोजन का दो भाग और ऑक्सीजन का एक भाग होता है, लेकिन वास्तव में इसमें किस प्रकार का बंध होता है इसे हम समझने का प्रयास करते हैं। हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है और ऑक्सीजन के बाह्यतम कोश में छह इलेक्ट्रॉन है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये जो छह इलेक्ट्रॉन है, ऑक्सीजन का जो एक इलेक्ट्रॉन है वह हाइड्रोजन के एक इलेक्ट्रॉन के साथ साझा करेगा एक तरफ, और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं इस ऑक्सीजन का एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन के एक इलेक्ट्रॉन के साथ साझा कर लिया। तो इस प्रकार ऑक्सीजन हाइड्रोजन के बीच एकल बंध और यहाँ भी ऑक्सीजन हाइड्रोजन के बीच एकल बंध का निर्माण होता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि चूंकि हाइड्रोजन के पास एक ही इलेक्ट्रॉन है और ऑक्सीजन के पास छह इलेक्ट्रॉन है बाह्यतम कोश में, तो सहसंयोजक बंध जो है वो तभी बनता है जब समान संख्या में इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी होती है। तो यहाँ पर जो ऑक्सीजन है वो एक ही इलेक्ट्रॉन का साझा करेगा हाइड्रोजन के साथ, क्योंकि हाइड्रोजन हीलियम की संरचना को प्राप्त करने के लिए केवल एक ही इलेक्ट्रॉन उसको चाहिए। तो दूसरी तरफ भी जो हाइड्रोजन है वो ऑक्सीजन के साथ एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा करता है और हीलियम गैस संरचना को प्राप्त कर लेता है, जबकि ऑक्सीजन दोनों ही हाइड्रोजन से एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा करके अपना अष्टक पूरा करता है और नियॉन गैस की संरचना यानी कि दो आठ यह संरचना वह प्राप्त कर लेता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि जो जल है वह एक यौगिक है और H2O जब हम लिखते हैं तो H और O के बीच सिंगल बॉन्ड, एकल बंध। उसी तरह से यहाँ भी हम देख रहे हैं कि O और H के बीच भी एक सिंगल बॉन्ड है, एकल बंध का निर्माण हुआ। तो एकल बंध जो है वो एक इलेक्ट्रॉन के साझेदारी से बनता है। अब हम अमोनिया यौगिक के बारे में समझेंगे कि अमोनिया यानी NH3 किस प्रकार से N और H के बीच के बंध को दर्शाते हैं, इसे हम समझने का प्रयास करते हैं। तो नाइट्रोजन जो है इसके बाह्यतम कोश में हम देख रहे हैं कि पाँच इलेक्ट्रॉन है, नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक सात है, दो और पाँच। तो जब लुईस डॉट स्ट्रक्चर बनाएंगे तो हम नाइट्रोजन के चारों तरफ पांच इलेक्ट्रॉन को प्रदर्शित करते हैं। अब जब हम इलेक्ट्रॉन को शो करते हैं तो ध्यान ये रखना चाहिए कि चूंकि NH3 में हाइड्रोजन तीन हाइड्रोजन है और हाइड्रोजन के पास एक एक इलेक्ट्रॉन ही है साझे करने के लिए, तो नाइट्रोजन में जब हम लुईस डॉट स्ट्रक्चर बनाएंगे तो यह प्रयास करेंगे कि नाइट्रोजन में दो इलेक्ट्रॉन को एक तरफ और सिंगल सिंगल एक एक इलेक्ट्रॉन को तीन तरफ हम लिख देते हैं, क्योंकि हाइड्रोजन की संख्या तीन है। जिधर हम सिंगल इलेक्ट्रॉन को शो करते हैं नाइट्रोजन के चारों तरफ, वहाँ वहाँ हाइड्रोजन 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 इस तरह से भी हम लिख देंगे। तो तीनों ही हाइड्रोजन में एक एक इलेक्ट्रॉन है जो नाइट्रोजन के एक एक इलेक्ट्रॉन के साथ साझा कर लेगा। यहाँ भी हम देख रहे हैं यह भी एक एक इलेक्ट्रॉन के साथ साझा हो गया और यहाँ भी नाइट्रोजन हाइड्रोजन के एक इलेक्ट्रॉन के साथ साझा कर लिया। तो चूंकि यहाँ पर हाइड्रोजन के तीन इलेक्ट्रॉन साझा हो रहे हैं नाइट्रोजन के साथ। तो नाइट्रोजन के बाह्यतम कोश में पाँच इलेक्ट्रॉन है और हाइड्रोजन से प्राप्त तीन इलेक्ट्रॉन मिलकर आठ यानी कि दो आठ नियॉन की संरचना को नाइट्रोजन प्राप्त कर लेगा, यानी अक्रिय गैस की संरचना को, एक स्थायी संरचना को प्राप्त कर लेगा। उसी तरह से हाइड्रोजन नाइट्रोजन के एक एक इलेक्ट्रॉन के साथ साझा करके हीलियम गैस संरचना को प्राप्त कर लेता है। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं कि नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के बीच एकल बंध का निर्माण हुआ। तो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा करते हैं और एकल बंध बनाते हैं। तो इस तरह से नाइट्रोजन बीच में है और तीनों तरफ हम देख रहे हैं कि हाइड्रोजन है और यहाँ एकल बंध का निर्माण हुआ तीनों हाइड्रोजन के साथ। तो यहाँ भी सहसंयोजक यौगिक ही है ये अमोनिया, क्योंकि यहाँ भी हम देख रहे हैं एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा होता है नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के बीच में। अब हम हाइड्रोजन अणु के बारे में पढ़ेंगे कि हाइड्रोजन अणु, जिसे हम H2 के रूप में दर्शाते हैं। जब हम अणु की बात करते हैं तो यहाँ पर हम H नहीं लिखते हैं, सिर्फ H लिखते हैं तो वह एक परमाणु है, और अणु जब बनता है तो परमाणुओं से मिलकर बनता है अणु। तो हाइड्रोजन अणु की जब हम बात करेंगे तो वह H2 होता है। तो H2 का निर्माण कैसे हुआ, यहाँ भी हम देख रहे हैं कि दो हाइड्रोजन है, दोनों हाइड्रोजन के बाह्यतम कोश में एक एक इलेक्ट्रॉन है। यहाँ भी हम लुईस डॉट स्ट्रक्चर से हाइड्रोजन को प्रदर्शित करते हैं और यहाँ दोनों हाइड्रोजन एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा करते हैं। चूँकि हाइड्रोजन के बाह्यतम कोश में दो ही इलेक्ट्रॉन सबसे ज़्यादा हो सकते हैं, इससे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रखने की क्षमता उसमें नहीं है। वह केवल हीलियम के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को प्राप्त कर ही स्थायित्व को प्राप्त कर लेता है। तो हाइड्रोजन, दोनों हाइड्रोजन एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा करते हैं और एक एक एकल बंध का निर्माण होता है। और इस एकल बंध के निर्माण में हम देख रहे हैं कि सहसंयोजक बंध का निर्माण हुआ और इस सहसंयोजक बंध के निर्माण से हम देख रहे हैं कि हाइड्रोजन अणु जो है वो स्थायित्व को प्राप्त कर लेता है, क्योंकि दोनों हाइड्रोजन में बाह्यतम कोश में अब दो दो इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं। तो हाइड्रोजन जो है अणु के रूप में प्रकृति में स्थित है, तो यह द्विपरमाणुक अणु के रूप में ही स्थायित्व को प्राप्त करता है। यदि हम सिंगल हाइड्रोजन लिखते हैं तो वह नवजात हाइड्रोजन होता है, वह अस्थायी ही होता है, बहुत अधिक क्रियाशील होता है। तो प्रकृति में जो हाइड्रोजन है वह H2 के रूप में ही उपस्थित है, जो कि स्थायी होता है। अब हम ऑक्सीजन अणु के बारे में पढ़ेंगे। ऑक्सीजन अणु भी द्विपरमाणुक अणु है, क्योंकि जब हम इसे लिखते हैं तो O2 के रूप में लिखते हैं और प्रकृति में यह O2 के रूप में ही स्थायित्व प्राप्त करता है।
तो ऑक्सीजन अणु जो है, इसमें दो ऑक्सीजन जो है इसके बाह्यतम कोश में हम देख रहे हैं कि छः इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, यानी ऑक्सीजन का जो परमाणु क्रमांक है वो आठ है। जब हम इसे विभाजित करेंगे तो दो और छः, तो दोनों ऑक्सीजन में छः छः इलेक्ट्रॉन, अ, बाह्यतम कोश में लुईस डॉट स्ट्रक्चर से हम दर्शा दिए। इसके बाद ये देखते हैं कि दोनों ही ऑक्सीजन को दो दो इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है अष्टक पूरा करने के लिए, तो दोनों ऑक्सीजन आपस में दो दो इलेक्ट्रॉन का साझा करते हैं। तो प्रत्येक ऑक्सीजन में छः और दो आठ हो गया और यहाँ भी छः और दो आठ हो गया। तो इस तरह से ये अपने साझा करते हैं और डबल बॉन्ड बनाते हैं, यानी द्विबंध का निर्माण करते हैं, क्योंकि यहाँ पर दोनों ऑक्सीजन के मध्य दो दो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी हुई है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि द्विपरमाणुक अणु का निर्माण हुआ। चूंकि यहाँ पर दो ऑक्सीजन है और दोनों ऑक्सीजन आपस में दो-दो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी करते हैं, तो इसलिए यहाँ डबल बॉन्ड का निर्माण हुआ। तो यह सहसंयोजक यौगिक ही है, यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन के साझेदारी से बंध बना, तो यह द्विबंध वाला एक अणु होता है। अब हम कुछ और अणुओं के बारे में चर्चा करेंगे जिनमें कि द्विबंध पाया जाता है। इसमें हम देख रहे हैं सी टू एच फोर यानी एथिलीन। एक उदाहरण हम देखते हैं एथिलीन का, जिसमें हम देख रहे हैं कि दो सी है और चार हाइड्रोजन है। तो इनमें किस प्रकार का बंध होगा? जब हम दो सी लिखते हैं तो लुईस डॉट स्ट्रक्चर के आधार पर ये देखेंगे कि कार्बन के बाह्यतम कोश में चूंकि चार इलेक्ट्रॉन हैं तो दो इलेक्ट्रॉन हम बीच में रखेंगे, यानी दूसरे कार्बन के पहले यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन और इस कार्बन के बचे हुए दो इलेक्ट्रॉन को हम सिंगल सिंगल एक एक करके लिखेंगे, क्योंकि हाइड्रोजन की संख्या चार है, हर कार्बन के साथ दो हाइड्रोजन को जोड़ना है। दूसरी तरफ भी हम ऐसा ही करेंगे, दूसरे कार्बन में जो दो इलेक्ट्रॉन है उनको हम एक साथ लुईस डॉट स्ट्रक्चर में शो करेंगे और शेष जो दो इलेक्ट्रॉन है उसको हम एक एक करके ऊपर और नीचे एक एक करके हाइड्रोजन के साथ साझेदारी के लिए अलग से शो करते हैं। अब हम देख रहे हैं कि हाइड्रोजन चार है तो एक कार्बन के इधर और इधर एक एक हाइड्रोजन कर दिए और इधर भी कार्बन के एक ऊपर और एक नीचे इस तरह से हाइड्रोजन लिख देते हैं। हाइड्रोजन में एक एक इलेक्ट्रॉन है और जबकि यहाँ पर देख रहे हैं कि कार्बन में चार इलेक्ट्रॉन है जिसमें दो इलेक्ट्रॉन दूसरे कार्बन के साथ साझेदारी के लिए उपस्थित है। तो यह जो बीच का कार्बन है, ये दो कार्बन आपस में दो दो इलेक्ट्रॉन के साझेदारी करें। तो जब ये दो इलेक्ट्रॉन के साझेदारी करते हैं और इधर से पहले वाले कार्बन के साथ हाइड्रोजन जब जुड़ता है तो हाइड्रोजन के साथ भी वो एक एक इलेक्ट्रॉन के साझेदारी में है।
तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि बीच में चार इलेक्ट्रॉन और हाइड्रोजन के साथ इधर और यहाँ पर उसको दो मिल गया तो चार और दो छः हो गया। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि यह कार्बन भी दूसरे हाइड्रोजन के साथ एक इलेक्ट्रॉन का साझा कर दिया तो छः और दो आठ हो गए। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं कि प्रत्येक जो कार्बन है वो दूसरे कार्बन से दो दो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी से चार इलेक्ट्रॉन और दोनों हाइड्रोजन से एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी से और चार इलेक्ट्रॉन, तो प्रत्येक जो कार्बन है वह अपना अष्टक पूरा कर लेता है। इसी प्रकार दूसरी तरफ वाला जो कार्बन है वो भी इसी ऐसा ही करता है। दूसरी तरफ वाला कार्बन पहले कार्बन से दो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी कर लिया तो चार इलेक्ट्रॉन और बचे हुए दो हाइड्रोजन के साथ एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी कर लिया तो चूंकि दो हाइड्रोजन है तो वहाँ भी उसको चार इलेक्ट्रॉन हो गया तो चार और चार आठ, यानी इस कार्बन का भी अष्टक पूरा हो गया और हाइड्रोजन दो इलेक्ट्रॉन प्राप्त कर स्थायित्व को पूर्ण कर लेता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि जो एथिलीन है या एथीन अणु जो है सी टू एच फोर जो है, इसमें सी और सी के बीच में द्विबंध और सी और एच के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है। तो अब हमने बहुत अच्छी तरह से समझा कि द्विबंध कब बनता है, जब दो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होती है प्रत्येक परमाणु द्वारा, और एकल बंध कब बनता है, जब दोनों परमाणु एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी करते हैं तब एकल बंध का निर्माण होता है। एकल बंध और द्विबंध को समझने के बाद अब हम त्रिबंध पर चर्चा करेंगे। तो इसके लिए हम एक उदाहरण लेते हैं नाइट्रोजन अणु N2। जो नाइट्रोजन अणु है इसे भी हम द्विपरमाणुक अणु कहते हैं, क्योंकि नाइट्रोजन अणु में भी हम देख रहे हैं कि नाइट्रोजन के दो परमाणु मिलकर नाइट्रोजन अणु बनते हैं। तो नाइट्रोजन का जो परमाणु क्रमांक है वह सात होता है, दो और पाँच। तो दो, जो दोनों नाइट्रोजन है उनके, जब हम लुईस डॉट स्ट्रक्चर को शो करते हैं तो नाइट्रोजन में बाह्यतम कोश में पाँच इलेक्ट्रॉन, दूसरे नाइट्रोजन में भी बाह्यतम कोश में पाँच इलेक्ट्रॉन। तो दोनों नाइट्रोजन जो है वो तीन तीन इलेक्ट्रॉन का साझा करते हैं। तो चूंकि इसके बाह्यतम कोश में पाँच इलेक्ट्रॉन है, तीन इलेक्ट्रॉन का साझा करते हैं तो पाँच और तीन आठ। दूसरे नाइट्रोजन में भी हम देख रहे हैं कि पाँच इलेक्ट्रॉन है लुईस डॉट स्ट्रक्चर में। तो जब यह इधर के नाइट्रोजन से यानी पहले नाइट्रोजन से साझा करते हैं तीन इलेक्ट्रॉनों का, तो अष्टक पूर्ण हो जाता है। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि दोनों नाइट्रोजन के मध्य तीन तीन इलेक्ट्रॉनों का साझा होता है और जब प्रत्येक परमाणु तीन तीन इलेक्ट्रॉन के साझे से बंध बनाता है तो त्रिबंध का निर्माण होता है। तो नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बीच में तीन बंध का निर्माण होता है। तो यहाँ पर हम तीन लाइन से यहाँ पर शो करते हैं, एन और एन के बीच ये तीन लाइन बने हैं, जो यह शो करता है कि यहाँ तीन इलेक्ट्रॉन का साझा हुआ और तीन इलेक्ट्रॉन के साझेदारी से तीन सहसंयोजक बंध का निर्माण होता है।
यहाँ पर हम एक और अणु के बारे में समझेंगे C2H2, जिसे हम एसिटिलीन या एथाइन भी कहते हैं। C2H2 थोड़ा मिलता जुलता है C2H4 से, क्योंकि वहाँ भी हम देख रहे हैं कि कार्बन दो है और C2H2 में भी कार्बन दो है। तो यहाँ भी लिखने का तरीका वैसा ही होगा। चूँकि हाइड्रोजन की संख्या में कमी हो गई तो यहाँ पर हमें ये देखना है कि चूँकि हाइड्रोजन दो ही है तो दोनों कार्बन से एक एक हाइड्रोजन को पहले लिख देंगे जोड़ करके, और जो दोनों कार्बन है उसको जब हम लुईस डॉट स्ट्रक्चर से शो करेंगे तो प्रत्येक कार्बन के तीन इलेक्ट्रॉन को एक तरफ और एक इलेक्ट्रॉन को एक तरफ लिखते हैं, क्योंकि हाइड्रोजन के पास साझेदारी के लिए केवल एक ही इलेक्ट्रॉन होता है। तो एक इलेक्ट्रॉन को हम एक तरफ लिखते हैं दोनों ही कार्बन में, और तीन इलेक्ट्रॉन को एक तरफ लिखते हैं, जिससे दूसरा कार्बन का जो तीन इलेक्ट्रॉन है वह पहले कार्बन के तीन इलेक्ट्रॉन के साथ साझा कर लेगा। तो तीन और तीन छः गिना जाएगा। और इस कार्बन में जो एक इलेक्ट्रॉन है यह हाइड्रोजन के साथ, हाइड्रोजन के एक इलेक्ट्रॉन के साथ साझा कर लेगा, तो अब यहाँ पर छः और दो आठ गिना जाएगा एक कार्बन के लिए। दूसरी ओर जो कार्बन है वह भी तीन तीन इलेक्ट्रॉन का साझा पहले वाले कार्बन से किया, तो यहाँ भी छः इलेक्ट्रॉन हो गए। और दूसरे तरफ हम देख हाइड्रोजन के एक इलेक्ट्रॉन के साथ साझा कर लिया, तो अब छः और दो हो गए आठ। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि तीन इलेक्ट्रॉन का साझा हुआ है कार्बन और कार्बन के बीच में, जबकि एक इलेक्ट्रॉन का साझा हुआ है कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में। दोनों ही तरफ हम देख रहे हैं कि ऐसी ही स्थिति है कि कार्बन और कार्बन के बीच तीन तीन इलेक्ट्रॉन का साझा हुआ, जबकि कार्बन और हाइड्रोजन के बीच एक इलेक्ट्रॉन का साझा हुआ। तो इस तरह से कार्बन कार्बन के बीच में त्रिबंध का निर्माण हुआ और कार्बन और हाइड्रोजन के बीच एकल बंध का निर्माण होता है। यहाँ भी हम देख रहे हैं कि त्रिबंध का निर्माण हुआ, यानी सहसंयोजक बंध ही बना। तो एथाइन भी एक सहसंयोजक यौगिक होता है, क्योंकि कोई भी यौगिक जिस प्रकार के बंध को प्रदर्शित करता है उसी आधार पर उस यौगिक का जो, उस यौगिक की जो प्रकृति है वह निर्धारित होती है। अब हम C2H6 यानी एथेन जो अणु है उसमें किस प्रकार का बंध बनेगा या उसको हम जब लुईस स्ट्रक्चर से प्रदर्शित करेंगे तो वह किस प्रकार का होगा। तो C2H6 में हम देख रहे हैं कि हाइड्रोजन की संख्या 6 है, यानी C2 जो है दोनों C आपस में जुड़े हुए हैं, साथ ही प्रत्येक कार्बन से तीन हाइड्रोजन को जोड़ना है, इस कार्बन से भी तीन हाइड्रोजन को जोड़ेंगे। तो कार्बन और कार्बन के बीच कितने बंध होने चाहिए? तो चूंकि एक कार्बन के तीन और हम तीन हाइड्रोजन लिख रहे हैं और दूसरे कार्बन के भी तीन और हम तीन हाइड्रोजन लिखते हैं, तो प्रत्येक कार्बन में चार चार इलेक्ट्रॉन है बाह्यतम कोश में। तो जब वह एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा कर लिए दूसरे कार्बन के साथ। तो अब इस कार्बन में चार के साथ एक पाँच हो गया और तीन हाइड्रोजन के एक एक इलेक्ट्रॉन के साथ साझा कर लिए तो पाँच और तीन आठ इलेक्ट्रॉन हो गए। दूसरी तरफ भी वही स्थिति होगी कि कार्बन जो है दूसरा कार्बन पहले कार्बन के साथ साझा कर लिया तो एक इलेक्ट्रॉन इसको मिल गया, तो चार ऑलरेडी है और एक इलेक्ट्रॉन और इसको मिल गया तो चार और एक पाँच, और तीन जो हाइड्रोजन है उनके भी एक एक इलेक्ट्रॉन के साथ ये साझा कर लेता है तो पाँच और तीन आठ। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं कि कार्बन कार्बन के बीच केवल एक ही इलेक्ट्रॉन का साझा हुआ और कार्बन हाइड्रोजन के बीच भी एक ही इलेक्ट्रॉन का साझा होता है। तो इस प्रकार जो सी टू एच सिक्स अणु है, एथेन अणु है, वह सिंगल बॉन्ड शो करता है, एकल बंध पाया जाता है कार्बन कार्बन के बीच भी और कार्बन हाइड्रोजन के बीच भी। तो इस तरह हमने एथेन, एथाइन और एथीन तीनों अणु की संरचनाओं को समझा, जिसमें हमने देखा कि एथेन में सी और सी के बीच में एकल बंध, जबकि एथीन में सी और सी के बीच द्विबंध, जबकि एथाइन में सी और सी के बीच तीन बंध पाया जाता है। तो इस तरह से हमने एकल बंध, द्विबंध और त्रिबंध को बहुत अच्छी तरह से समझा। हमने आयनिक बंध और सहसंयोजक बंध को पढ़ा। तो सहसंयोजक बंध जिन यौगिकों में पाया जाएगा उन्हें हम सहसंयोजक यौगिक कहेंगे या सहसंयोजी यौगिक कहेंगे। जिन यौगिकों में आयनिक बंध पाया जाएगा या विद्युत संयोजी बंध पाया जाएगा उन यौगिकों को हम आयनिक यौगिक या वैद्युत संयोजी यौगिक कहते हैं। तो अब हम इन यौगिकों के बारे में अलग-अलग इनके गुणों चर्चा करेंगे। तो सबसे पहला जो आयनिक यौगिक है उसमें कौन-कौन से गुण पाए जाते हैं। तो जैसा हमने देखा कि जो आयनिक यौगिक होते हैं उनमें आयंस होते हैं, धन आयन और ऋण आयन। तो जैसे ही उसको जल में घोलते हैं तो वो जल में तुरंत ही घुल जाते हैं, क्योंकि जल भी एक ध्रुवीय विलायक होता है, जो उसमें भी दो ध्रुव होते हैं और जैसे ही आयनिक यौगिक को उसमें घोलते हैं तो दोनों, अ, आयंस जो है वो एक दूसरे में घुल जाते हैं। चूँकि आयनिक बंध बहुत अधिक प्रबल होता है, दो विपरीत जो आयन है उनके मध्य एक आकर्षण बल होता है, प्रबल आकर्षण बल होता है, तो उनके बीच बनने वाला जो बंध है बहुत उच्च होता है और इसी वजह से जो आयनिक यौगिक है इनके गलनांक और क्वथनांक का मान भी बहुत उच्च होता है और अधिक ऊर्जा देने पर ही यह बंध टूटता है, क्योंकि यह बंध बहुत अधिक मजबूत होता है, बहुत अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है इस तरह के बंध को तोड़ने के लिए। जो आयनिक यौगिक होते हैं ये जल में घुलने पर या जो पिघली अवस्था होती है इसमें ये आयनित हो जाते हैं और विद्युत के सुचालक होते हैं, यानी इसमें से विद्युत का प्रवाह हो सकता है, विद्युत के ये सुचालक होते हैं। अब हम सहसंयोजी यौगिकों के गुणों के बारे में पढ़ेंगे। सहसंयोजक यौगिक जो है चूंकि साझेदारी से बनने वाला बंध है और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इस प्रकार के जो यौगिक है वो जल में आसानी से नहीं घुलते हैं और इनके गलनांक क्वथनांक जो हैं वो आयनिक यौगिकों की तुलना में कम होते हैं।
तो यहाँ क्योंकि आयनिक यौगिकों में बंध बहुत मजबूत होता है तो उनकी तुलना में सहसंयोजक यौगिकों का जो गलनांक और क्वथनांक है वह कम होता है। और सहसंयोजक यौगिक जो है वह प्रायः देखा गया है कि यह विद्युत के कुचालक होते हैं क्योंकि इसमें आयनीकरण नहीं हो पाता है। तो किस प्रकार से हम आयनिक यौगिक और सहसंयोजक यौगिक में आयनीकरण हो सकता है या नहीं हो सकता है, कौन विद्युत का सुचालक है और क्यों है और कौन विद्युत का कुचालक है और क्यों है, इसे समझने के लिए आइए अब हम एक क्रियाकलाप करके देखते हैं जिसमें हम अलग-अलग बीकर लेंगे और उन बीकरों में हम कुछ में आयनिक यौगिकों को रखेंगे और कुछ में हम सहसंयोजक यौगिकों को रखेंगे और किस प्रकार से यह आयनीकरण की प्रक्रिया होती है और कैसे हम विभेद कर सकते हैं सुचालक और कुचालक में, इसे हम क्रियाकलाप के माध्यम से बहुत अच्छी तरह समझने का प्रयास करते हैं।
बच्चों, आपने अभी आयनिक बंध एवं सहसंयोजी बंध के बारे में पढ़ा। ऐसे यौगिक जिसमें आयनिक बंध पाया जाता है उसे हम आयनिक यौगिक कहते हैं, एवं ऐसे यौगिक जिनमें सहसंयोजी बंध पाया जाता है उन्हें हम सहसंयोजी यौगिक कहते हैं। इनके गुणों में हमने जाना कि आयनिक यौगिक को जब जल में घोला जाता है या वो द्रवित अवस्था में होते हैं तो उनमें आयनीकरण की प्रक्रिया होती है, जिसके कारण उसमें विद्युत का चालन संभव हो पाता है। जबकि सहसंयोजी यौगिक जो होते हैं वो विद्युत के कुचालक होते हैं क्योंकि उनमें आयनीकरण नहीं होता। यौगिकों में इस गुण को परीक्षण करने के लिए हम एक क्रियाकलाप करते हैं जिसमें हम विद्युत चालन का परीक्षण करेंगे। इस क्रियाकलाप के लिए हमें जिन सामग्रियों की आवश्यकता होगी वो हैं चार बीकर, जिनमें हमें क्रियाकलाप में सुविधा के लिए नाम दिए हुए हैं, बीकर क, बीकर ख, बीकर ग एवं बीकर घ। इसके अलावा हमारे पास है नमक, कैल्शियम क्लोराइड, शक्कर और ग्लूकोज। साथ ही विलयन को अच्छी तरह से मिलाने के लिए ग्लास रॉड और विद्युत परिपथ के लिए हमने इस तरीके का एक परिपथ तैयार किया है। देखिए बच्चों, ये है 9 वोल्ट की एक बैटरी जिसके पॉजिटिव टर्मिनल को हमने यहाँ पर एलईडी के एक सिरे से जोड़ दिया है और एलईडी के दूसरे सिरे में हमें यह एक तार जुड़ा हुआ दिखाई दे रहा है। साथ ही इसके निगेटिव टर्मिनल पर भी हमने यह तार जोड़ा हुआ है। इसके अलावा हमें आवश्यकता होगी दो ग्रेफाइट की छड़ों की, जिसके लिए हमने इन पेंसिल का प्रयोग किया है। इस पेंसिल की ये लीड ग्रेफाइट का काम ग्रेफाइट से बनी हुई है, इसलिए इसे हम अपने क्रियाकलाप में ग्रेफाइट की छड़ों के रूप में प्रयोग करेंगे, जो कि इलेक्ट्रोड की तरह कार्य करेंगी। तो चलिए इन सभी सामग्रियों के साथ हम अपने क्रियाकलाप की शुरुआत करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम बीकर क में दो चम्मच नमक डालकर एक विलयन तैयार करते हैं। हम दो चम्मच नमक डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह से घोल लेते हैं।
इसे थोड़ी देर इस तरह से रख देते हैं, ये और अधिक घुल जाएगा। इसके बाद हम बीकर ख में अपना अगला विलयन तैयार करने के लिए दो चम्मच कैल्शियम क्लोराइड डालते हैं। इसे भी अच्छी तरह मिला लीजिए। पुनः बीकर ग की तरफ़ बढ़ते हैं और बीकर ग में हम दो चम्मच शक्कर डाल देते हैं। इस प्रकार शक्कर का विलयन प्राप्त करते हैं और अंत में हम बीकर घ में दो चम्मच ग्लूकोज इस तरह डालकर इसका विलयन भी तैयार कर लेते हैं। अब हम बीकर क, जिसमें हमने नमक का विलयन बनाया था, इसमें अपनी इन दो ग्रेफाइट की छड़ों को डालते हैं। इस प्रकार से बच्चे, ग्रेफाइट की छड़ें आपस में टच नहीं होनी चाहिए, लेकिन क्योंकि हमारी जो छड़ें हैं वो लकड़ी से कवर की हुई हैं, इसलिए यदि ये आपस में टच भी होती हैं तो इसमें हमें कोई समस्या नहीं है। आइए इस विद्युत परिपथ का प्रयोग करें और देखें कि क्रियाकलाप में हमें क्या दिखाई दे रहा है। इसे हमने ग्रेफाइट के इस सिरे से इस तरह संयोजित कर लिया है और ये देखिए, ये ग्रेफाइट से हमने इसे इसे टच करा दिया। देखिए बच्चों, ये एलईडी लाइट जल पड़ी है, देख पा रहे हैं आप। चलिए अब हम इसी क्रियाकलाप को दूसरे विलयन के साथ करते हैं और इन ग्रेफाइट की छड़ों को हम इस विलयन में डाल देते हैं जो कि हमें कैल्शियम क्लोराइड से प्राप्त हुई है। पुनः ग्रेफाइट की छड़ से इस सिरे को और इसके बाद इसे हम टच करते हैं। देखिए, पुनः आपको ये एलईडी लाइट जलती हुई दिखाई दे रही है। प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हैं और यही क्रियाकलाप हम अगले विलयन में करेंगे। यह विलयन हमें किससे प्राप्त हुआ है? शक्कर का विलयन है ये। शक्कर के विलयन में भी पुनः देखिए बच्चों, ग्रेफाइट की छड़ को हमने इस तरह से दोनों सिरों को टच किया, फिर भी हमें एलईडी लाइट यहाँ पर जलती हुई दिखाई नहीं दे रही है। चलिए लास्ट में बीकर घ, जिसमें हमने ग्लूकोज का विलयन मिला हुआ है, उसमें यही प्रक्रिया करें।
ये देखिए, दोनों सिरों पर हमने अपना विद्युत परिपथ कंप्लीट किया, परंतु हमें एलईडी लाइट जलती हुई दिखाई नहीं दे रही है। तो बच्चों, हमने देखा कि बीकर क और ख में विद्युत का बल्ब जलता हुआ दिखाई दिया, जबकि बीकर ग और घ में विद्युत का बल्ब जलता हुआ नहीं दिखाई दे रहा था, क्योंकि बीकर क जो कि नमक का विलयन है और बीकर ख जो कैल्शियम क्लोराइड का विलयन है, इसमें विद्युत का चालन संभव हुआ, अर्थात इसमें आयनिक बंध पाया जाता है, जबकि बीकर ग जो कि शक्कर का विलयन है और बीकर घ जो ग्लूकोज का विलयन है, इनमें हमें विद्युत का चालन संभव होता नहीं दिखा, अर्थात इसमें सहसंयोजी बंध पाया जाता है। इस प्रकार हम यौगिकों के प्रकार कर आधार पर यह निर्धारण कर सकते हैं कि किस यौगिक में विद्युत का चालन संभव होगा और किस यौगिक में विद्युत का चालन संभव नहीं होगा।
इस क्रियाकलाप में आपने ये देखा कि किस प्रकार चार अलग-अलग बीकर लिया गया, क, ख, ग और घ। तो यहाँ पर हमने देखा कि क और ख में बल्ब जलने लगा, जबकि ग और घ में बल्ब नहीं जला। तो इसका कारण क्या है? बल्ब इसलिए जला क्योंकि वहाँ पर विद्युत धारा का प्रवाह हुआ, आयनीकरण की प्रक्रिया हुई। तो निश्चित रूप से क और ख में जो यौगिक रखे हुए थे वे आयनिक यौगिक थे, जैसे कि सोडियम क्लोराइड हो, कैल्शियम क्लोराइड हो, मैग्नीशियम क्लोराइड हो, कैल्शियम ऑक्साइड, ऐसे कई सारे जो आयनिक यौगिक होते हैं उनकी उपस्थिति में बल्ब जलने लगेगा। इसी तरह से जो दूसरा दो बीकर है, ग और ख, ग और घ, जिसमें बल्ब नहीं जला, उसमें शक्कर और ग्लूकोज का विलयन रखा हुआ था। तो शक्कर और ग्लूकोज दोनों में ही सहसंयोजक बंध होता है और सहसंयोजक बंध वाले जो यौगिक है सहसंयोजी यौगिक है, जो कि आयनीकृत नहीं होते हैं और यहाँ विद्युत का प्रवाह नहीं हो पाता है, इसलिए बल्ब नहीं जलता है। इस पाठ में हमने अलग-अलग कई पदों को समझा। तो इस पाठ में आने वाले जितने भी अलग-अलग पद हैं उसे हम एक बार पुनः दोहराएंगे कि कौन-कौन से मुख्य शब्द हमें जानने चाहिए इस पाठ को समझने के लिए। तो आइए अब हम इन शब्दों को समझते हैं।
मुख्य शब्द कीवर्ड्स आयन आयन धनायन केटायन ऋण आयन एनायन आयनिक बंध आयोनिक बॉन्ड सहसंयोजक बंध कोवेलेंट बॉन्ड साझा शेयरिंग संयोजकता वैलेंसी आयनिक यौगिक आयोनिक कंपाउंड सहसंयोजक यौगिक कोवेलेंट कंपाउंड उत्कृष्ट या अक्रिय गैस नोबल और इनर्ट गैस संयोजी कक्ष वैलेंसी ऑर्बिट अष्टक ऑक्टेट स्थिर वैद्युत आकर्षण, इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन, इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना या लुईस संरचना, इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर और लुईस स्ट्रक्चर। हमने सीखा आयनिक बंध निर्माण में एक परमाणु इलेक्ट्रॉन त्याग कर धन आयन तथा दूसरा परमाणु इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर ऋण आयन बनाता है। विपरीत आवेश वाले आयन स्थिर वैद्युत आकर्षण में बंध कर आयनिक बंध बनाते हैं। सहसंयोजक बंध परमाणुओं के मध्य इलेक्ट्रॉनों के साझे द्वारा बनता है। दो परमाणुओं के मध्य एक एक इलेक्ट्रॉन के साझे द्वारा एकल बंध, दो दो इलेक्ट्रॉनों के साझे से द्विबंध तथा तीन तीन इलेक्ट्रॉनों के साझे से त्रिबंध बनता है। अक्रिय गैस विन्यास प्राप्ति हेतु बाह्यतम कक्ष या संयोजी कक्ष से जितने इलेक्ट्रॉन त्यागे या ग्रहण किए जाते हैं या साझा किए जाते हैं, वह उस तत्व की संयोजकता कहलाती है। आयनिक यौगिक जल में विलेय, उच्च गलनांक, क्वथनांक वाले तथा जलीय विलयन या पिघली हुई अवस्था में आयनित होते हैं। सहसंयोजी यौगिक जल में अविलेय, निम्न गलनांक एवं क्वथनांक वाले होते हैं तथा इनमें आयनीकरण नहीं होता।